बाईपास पर खड़े होने वाले रेती के ट्रक और डंपर अब दूधिया स्थित नई रेती मंडी में शिफ्ट हो गए हैं। पहले दिन संचालकों को समझाइश दी गई, यदि शुक्रवार से ट्रक और डंपर नई मंडी में शिफ्ट नहीं होते हैं तो कड़ी कार्रवाई की जाएगी। गुरुवार को प्रशासन, नगर निगम और यातायात का अमला नेमावर रोड पर सक्रिय रहा। देखिए ये खास रिपोर्ट। शहर के यातायात में बाधक और सड़क सुरक्षा के लिए खतरा बनते जा रहे रेती के ट्रक और डंपर अब शहरी सीमा से बाहर दूधिया गांव में शिफ्ट हो गए हैं। कलेक्टर आशीष सिंह ने पिछले दिनों दूधिया स्थित सरकारी जमीन का निरीक्षण कर रेती मंडी को 15 फरवरी से शिफ्ट करने के निर्देश दिए थे। कलेक्टर के निर्देश का पालन करते हुए गुरुवार से रेती के सभी ट्रक और डंपर नई मंडी में शिफ्ट कर दिए गए हैं। जिला प्रशासन, यातायात और नगर निगम के अधिकारी गुरुवार सुबह से ही नेमावर रोड पर सक्रिय रहे। नेमावर से आने वाले सभी रेती के ट्रक नई मंडी के पास ही रोक दिए गए। कलेक्टर आशीष सिंह के अनुसार पहले दिन समझाइश दी गई है, यदि नई रेती मंडी में वाहन शिफ्ट नहीं होते हैं तो कार्रवाई की जाएगी।
एक न्यूसेंस होता था ट्रैफिक के लिए और सुरक्षा की दृष्टि से भी, एक्सीडेंट की दृष्टि से भी, जब जो रेत से भरे डंपर वो खड़े रहते थे बाईपास पर और दोनों रोड्स की तरफ, तो निश्चित रूप से दूधिया में जो रेती मंडी शुरू करी है वो बहुत ही सकारात्मक कदम है ट्रैफिक और सुरक्षा की दृष्टि से। मैं आपके माध्यम से सबसे अपील भी करता हूँ, कृपया इसमें सहयोग करें। और आज हम लोगों ने समझाइश दे के किया है, कल से सख्ती करेंगे, अगर कोई आगे ट्रक पाया गया तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
बाईपास पर रेती के ट्रक और डंपर खड़े होते थे, जिसके कारण यातायात में बाधक बनने के साथ दुर्घटनाओं का खतरा बना रहता था। नई व्यवस्था से इस परेशानी से निजात मिलेगी। Bureau report, MP news, Indore.